हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल टी एच CLASSES पर। हमारा मोटो है वी टीच यू अचीव, यानी हम पढ़ाएं और आप सभी अपनी लाइफ में सक्सेस अचीव करें। आई होप आप सभी ने अपनी होली जो है वो बहुत अच्छे से सेलिब्रेट करी हो और आपकी होली बहुत अच्छी गई हो, हम यही आशा करते हैं। परंतु इसके साथ साथ अब स्टार्ट कर लेते हैं अपने एग्ज़ाम्स की तैयारी। तो अब आपकी जो फेस्टिवल है वो जा चुके हैं, चलिए स्टार्ट कर लेते हैं हमारी एग्ज़ाम की तैयारी जो हमने कुछ दिनों के लिए रोक दी थी। तो आज से हम बेसिकली स्टार्ट करेंगे आपके जो चैप्टर्स हैं उनको बहुत अच्छे से समझेंगे, ठीक है। इसके साथ साथ आपकी इंपॉर्टेंट question answers की वीडियोस भी कंटिन्यू होती रहेंगी, बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। लेकिन चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को प्रेस कर दो, साथ ही साथ आपको वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना है, क्योंकि आप देख सकते हैं हम आपके लिए बहुत मेहनत करते हैं और हम यही चाहते हैं हमारे जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो अच्छे से पढ़ लिख कर अपना नाम और अपने माता पिता का नाम रोशन करें। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ सेकंड चैप्टर किसका, हिंदी का, ठीक है। हिंदी का सेकंड चैप्टर जो कि क्लास ट्वेल्थ वाले बच्चों का है, नाम है इसका रैदास। इससे पहले आपका फर्स्ट चैप्टर था जो कि था आपका कविता कैसे पढ़ें, ठीक है। तो वो कविता कैसे पढ़ें मैंने ऑलरेडी करवा दिया है चैप्टर, बहुत अच्छे से मैंने क्लियरली आपको हर एक चीज़ समझाई है, जिससे कि आपको बिल्कुल कोई question answer एक्स्ट्रा करने की ज़रूरत नहीं होती। आप बस चैप्टर मेरे द्वारा पढ़ाया हुआ समझ लीजिए एक बार, तो आपको सारी चीज़ें जो हैं क्लियरली समझ में आ जाएंगी और ख़ुद आप क्वेश्चंस के आंसर दे सकते हो, ये मेरी गारंटी है। तो इस वीडियो को भी आपको एंड तक ज़रूर देखना है ताकि आप जितने भी इसके क्वेश्चन आंसर्स आने वाले हैं उनका खुद से अच्छे से जवाब दे सको, ठीक है। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो को। मैं इस चैनल की होस्ट तनु। पहले आपका जो टाइटल है पाठ का वो समझा देती हूँ। रैदास, रैदास का अर्थ है यानी जो संत रविदास थे, आपको ना पता हो तो संत रविदास जी थे जिन्होंने कई कविताएं लिखी हैं, कई उन्होंने पद लिखे हैं और कई उन्होंने दोहे भी लिखे हैं, ठीक है। तो रविदास का नाम रैदास पड़ा क्योंकि उनके जो दोहे थे या उनकी जो कविताएं थी वो राजाओं महाराजाओं को बहुत पसंद आई, तो उन्होंने उन, उनका जो प्यार से नाम था, या हम कह सकते हैं कि हर एक कवि का नाम बदल दिया जाता है जब वो भी मतलब अपनी कविताएं उसकी फेमस होने लग जाती हैं, तो इनका नाम पड़ गया रैदास, ठीक है। तो रविदास इनको कम लोग जानते हैं, रैदास नाम से ज़्यादा लोग जानते हैं। तो इनकी कविताएँ या इनके लिखे गए पद और साथ ही साथ इनके लिखे गए दोहे आज हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो को बिना देरी के। तो इस वीडियो में आप देखने वाले हो कैसे जो संत कवि रविदास जी थे उन्होंने समकालीन कवि ब-, रहते हुए कैसे जन चेतना को जागृत किया। इसके साथ साथ शोषित मानवता, मतलब मानवता में जो भी शोषण हो रहा था उसमें नवीन स्फूर्ति का संचार उन्होंने कैसे किया ये सारी हम चीज़ें इस वीडियो में देखने वाले हैं, ठीक है। इसके अलावा जो संत रैदास जी थे वो धार्मिक आडंबरवादियों से बिल्कुल आ, वो जो थे उनकी कह सकते हैं त्रुटि भी करते थे और इसके साथ साथ उनसे क्षमा भाव भी रखते थे। ये आपको यहाँ पर उद्देश्य दिखाई दे रहे हैं, यानी आपको क्या क्या चीज़ें इस चैप्टर को पढ़ने के बाद आ जाएंगी। पहली चीज़ आपको निर्गुण भावधारा और विचारधारा, इनमें अंतर समझ में आने लग जाएगा, क्या निर्गुण भावधारा होती है और क्या विचारधारा होती है इसकी। इसके अलावा भक्ति मार्ग में ऊंच नीच जाति पाति का भेद नहीं होता, ये सब आप स्पष्ट कर सकेंगे। अब जैसा कि आप सभी को पता है कि भक्ति यानी भगवान के प्रति भक्त बनना हर किसी के लिए है, ठीक है। भगवान ने सबको एक बराबर उतारा है, ना तो कोई ऊंच है, ऊंच नीच है और ना ही कोई जाति पाति है। तो ये सारी चीज़ें आप समझने वाले हो इस चैप्टर से। इसके अलावा आप इस चैप्टर से समझने वाले हो इस चैप्टर में यूज़ हुई जो भाषा है उसकी शिल्प लिपि, ठीक है। तो शिल्पगत विशेषताएं आप इस चैप्टर में देखने वाले हो। नेक्स्ट आपकी क्रियाकलाप आ जाती है, ये आप स्किप कर सकते हैं और बढ़ते हैं हमारे मूल पाठ की ओर, ठीक है, जो हमारा मेन पार्ट है। सबसे पहला पद है आपका, ये देख लीजिए, यहाँ पर सबसे पहला पद आ जाता है। ये आपके इस साइड आते हैं शब्दार्थ। अगर आपको ये चीज़ें ना समझ आ रही हो, जैसे कुछ वर्ड्स होते हैं मति, ठीक है, कुछ बच्चों को ना समझ आए तो इसके लिए आपको दिए जाते हैं शब्दार्थ, यहाँ से आप समझ सकते हैं। बट मैं आपको समझा रही हूँ तो आपको बिल्कुल टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। चलिए पढ़ लेते हैं पहला हमारा जो भी पद है उसको। नरहरि चंचल है मति मेरी, कैसे भक्ति करूँ मैं तेरी। तो यहाँ पर रैदास जी नरहरि किसे कह रहे हैं? भगवान को, ठीक है। तो भगवान को संबोधित करते हुए कह रहे हैं कि नरहरि चंचल है मति मेरी, मतलब मति यानी बुद्धि, ठीक है। तो मेरी बुद्धि जो है वो बहुत ज़्यादा चंचल है और आप ही बताओ कैसे भक्ति करूँ मैं तेरी, तो मैं आपकी भक्ति कैसे करूँ। इसका मतलब ये है कि मनुष्य, आज का मनुष्य भी आप देख सकते हैं कि माया जाल में फंसा हुआ है, है ना। तो किसी को ऑफिस जल्दी जाना होता है, किसी को कुछ और काम होता है, जिसकी वजह से उनकी जो चंचल बुद्धि होती है, चंचल यानी आज इधर तो कल उधर, ठीक है, या फिर थोड़ी देर बाद इधर है तो कुछ समय बाद किधर होंगे, तो इसको कहते हैं चंचल मति। कहते हैं कि इस वजह से मैं आपकी भक्ति नहीं कर पा रहा हूँ। तो आज का मनुष्य भी भगवान की भक्ति नहीं कर पाता इन्हीं सब कारणों से। तू मोहि देखे हो तो ही देखूं, प्रीति परस्पर होई, तू मोहि देखे तो ही ना देखूं, यह मति सब बुद्धि खोई। अब इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ ये है कि भगवान आप सभी को पता है निराकार है। निराकार का अर्थ होता है जिसका कोई आकार ना हो, यानी हम भगवान को भगवान को ना ही देख सकते, ठीक है। मनुष्य भगवान को नहीं देख पाता क्योंकि उनका तो कोई आकार नहीं, नहीं है, बस उनको महसूस कर सकते हैं और या फिर उनकी भक्ति की जा सकती है। तो कहते हैं कि ईश्वर जो है वो निराकार है, इसीलिए उस निराकार जो ब्रह्म है या निराकार जो ईश्वर है उसको कौन देख सकता है। तो इसीलिए रैदास जी भी कहते हैं कि तू मोहि देखे, मतलब तुम तो मुझे देखो, और साथ साथ मैं भी आपको देखूं, हो तो ही देखूं, प्रीति परस्पर हुई। अगर आप भी मुझे देखो और मैं भी आपको देख सकूं तभी तो हमारा प्रीति यानी प्यार, ठीक है, तो प्यार तभी तो हमारा परस्पर हो सकता है। लेकिन होता क्या है, तू मोही देखे, मतलब तुम मुझे देख रहे हो तो ही ना देखो, मैं तुम्हें नहीं देख पा रहा हूँ। ये मति सब बुद्धि खोई, और इस वजह से मेरी जो बुद्धि है वो इधर उधर भटकती है। कहते हैं भगवान से, कह सकते हैं एक शिकायत लगाते हुए कहते हैं कि आप तो मुझे देख पा रहे हो लेकिन मैं आपको नहीं देख पा रहा हूँ, है ना। तो इस वजह से मेरी जो बुद्धि है वो इधर उधर डोलती रहती है। नेक्स्ट आपकी लाइंस है, सब घट अंतर रमसी निरंतर, मैं देखन नहीं जाना, गुण सब तोर मोर सब ओगुण, कहते उपकार न माना। तो इसमें ये कहते हैं कि मैं आपको जो है मैं देख नहीं पाता हूँ, इसलिए मैं आपकी प्रीति यानी आपसे प्रेम तो करना चाहता हूँ, भक्ति तो करना चाहता हूँ, लेकिन मैं आपकी भक्ति नहीं कर पाता, ठीक है। तो इसलिए कहते हैं कि मेरा जो माया मोह है, सब घट अंतर रमसी निरंतर, मैं देखन नहीं जाना, गुण सब तोर मोर सब ओगुण, कहते उपकार न माना। यानी मेरी इसी बुद्धि की वजह से आपके जो गुण हैं वो तो मुझे दिखते हैं, लेकिन मेरे अवगुण मुझे नहीं दिखाई दे रहे हैं, इसी वजह से मैं जो उपकार है उसको नहीं मान पा रहा हूँ। तो आपके द्वारा जितने भी किए गए उपकार हैं वो भी मुझे अवगुण ही दिखाई देते हैं। मैं ते तोरी मोरी असमझी सो, कैसे करी निस्तारा, कह रैदास कृष्ण करुणा में, जय जय जगत आधारा। इसमें कहते हैं कि रैदास जी कहते हैं, हे कृष्ण करुणा में, ये सारा संसार तुम्हारे ही सहारे चल रहा है, ठीक है। तो जय जय जगत आधारा यानी आपके ही सहारे संसार चल रहा है, मैं तुम्हारी जय जयकार करता हूँ, ठीक है। तो इस पूरे इसमें पद में यही बताया गया है कि भगवान को कोई भी देख नहीं सकता, जिसकी वजह से रैदास जी कहते हैं कि मैं आपको नहीं देख पा रहा हूँ तो मैं आपकी जो भक्ति है उसको नहीं कर सकता, ठीक है, या फिर नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि मेरी जो मति है वो भी चंचल है। इसके बाद आपका सेकंड पद आ जाता है। सेकंड पद का अर्थ देख लेते हैं, पहले इसको समझते हैं क्या लिखा हुआ है इसमें। जी है कुल साधु वैष्णो हुई, बरन अबरन रकू नहीं, ईसुरु बिमल बासु जानिए जग सोई। अब इसमें इन दो लाइंस में ही बताया जा रहा है कि भगवान जो हैं वो उसके लिए कोई भी जाति पाति या फिर कोई भी ऊंच नीच का बंधन नहीं होता है, ठीक है। तो कोई भी भगवान की भक्ति कर सकता है, कोई भी, ना ही तो उसको ऊंचा कहे जाएगा ना ही उसको नीच कहे जाएगा, ठीक है। नीच जाति में जन्म लेने वाला व्यक्ति भी अगर सच्चे हृदय से या सच्चे मन से भगवान की भक्ति करता है तो उसको भी जो है ब्राह्मण से बहुत ज़्यादा अच्छा दर्जा दिया जा सकता है। इसका मतलब आप ये समझिए कि अगर एक ब्राह्मण है, वो अगर अच्छी तरह से भक्ति नहीं कर रहा, उसने बड़े कुल में तो जन्म लिया, ब्राह्मण कुल में तो जन्म लिया, लेकिन वो भक्ति नहीं कर पा रहा है और उसी जगह कोई नीच कुल का आदमी है, ठीक है, कोई भी आदमी आप लगा सकते हैं और वो भगवान की भक्ति में लीन है, तो बड़ा किसे माना जाएगा, नीच कुल को या ऊंचे वाले कुल को, ठीक है। तो इसमें यही आपको बताया गया है कि जे कुल साधु वैष्णव होई, यानी संत रैदास जी भक्ति की महत्ता बताते हुए कहते हैं कि जिस कुल जिस कुल में ईश्वर भक्त जन्म लेता है वही कुल जो है ऊंचा और पवित्र कुल माना जाता है। वरन अबरन रंकू नहीं ईसुरु बिमल बासु जानिए जग सोई। चाहे वो सवर्ण कुल का हो या फिर अवर्ण कुल का हो, नीच हो, ऊंच हो या गरीब हो, अमीर हो, ठीक है, वही बड़ा माना जाएगा या वही कुल ऊंचा माना जाएगा जिसमें कि भगवान का भक्त पैदा हो। ब्राह्मण बैस सूद अरु क्षत्री डोम चंडार मलेच्छ मन सोई, होई पुनीत भगवत भजनते आपू तारी तारे कुल दोई। इसमें कहते हैं कि ईश्वर की दृष्टि में सच्चा भक्त या सच्चा ईश्वर का प्रिय वही है जो पुण्य आत्मा से अच्छे कर्म करने वाला है, सच्चे मन से ईश्वर की भक्ति करता है। और आगे की पंक्तियों में देखिए क्या कहा गया है, धनी सो गाऊं धनी सो ठाऊं, धनी पुनीत कुटुंब सब लोही, जिनी पिया सार रसु तजे आन रस होई रस मगन डारे बिखु खोई। पंडित सूर छत्रपति राजा भगत बराबरी अरउ न कोई, जैसे पुरेन पात रहे जल समीप भनी रविदास जन्मे जगी ओई। अब यहाँ कहा गया है कि विचार की पुष्टि में कवि जो है वो कहते हैं कि चाहे व्यक्ति किसी भी वर्ग या जाति का क्यों ना हो, यदि वो सच्चे मन और पवित्र भाव से भगवान का भजन करे तो उसे स्वयं तो मुक्ति मिलती ही है, साथ ही साथ उसके दोनों कुल, दोनों कुल कौन कौन, माता और पिता, दोनों कुल जो है कुटुंब, कुटुंब का अर्थ होता है परिवार, परिवार में जितने भी लोग हैं उनको भी मुक्ति मिल जाती है अगर वो सच्चे मन से भगवान की भक्ति कर रहा है। कवि के कहने का मतलब यही है कि भगवान के भजन में बहुत ज़्यादा शक्ति होती है और धन्य होती है वो धरती या धन्य होता है वो स्थान जहाँ पर एक सच्चा भक्त जन्म लेता है। और जिन भक्तों ने ईश्वर प्रेम रूपी रस का पान कर लिया उन्हें सांसारिक रस में कोई आनंद नहीं आता। इसी में ये देखिए, जिनी पिया सार रसु तजे आन रस होई, रस मगन डारे बिखु खोई, यानी जिसने भगवान के नाम का रस पी लिया उसे कोई रस अच्छा नहीं लगेगा। पंडित सूर छत्रपति राजा भगत बराबरी अरु न कोई, जैसे पुरैन।
पात रहे जल समीप, भनी रविदास जन में जगी ओई। अब इसमें क्या कहते हैं कि पंडित वीर छत्रपति राजा कोई भी क्यों ना हो, मतलब पंडित हो, सूर हो, छत्रपति राजा भी क्यों ना हो, भक्त की बराबरी नहीं कर सकता। अगर वो सच्चे भक्त नहीं है तो भक्त की बराबरी बिल्कुल भी, भगत बराबरी अरु ना कोई, कोई भी इनमें से भक्त की बराबरी नहीं कर सकता जो सच्चा भक्त है। जैसे पुरेन पात रहे जल समीप, यानी कहते हैं कि इस संसार में उसी तरह रहना चाहिए जैसे जल में कमल, आपने कमल देखा होगा, ठीक है, कमल जो रहता है उसमें जल में कमल का पत्ता रहता है और वो जो कमल का पत्ता होता है वो पानी से ही बनता है, है ना, कीचड़ से कह सकते हैं, उसी कीचड़ से बनता है। लेकिन वो कमल का पत्ता कभी भी अपने ऊपर उस पानी की बूंद नहीं आने देता, नहीं आने देता ना, वो जब भी आती है उसके ऊपर से निकल जाता है ना। तो कीचड़ में भी कमल खिल सकते हैं और कमल के पत्ते पे फिर भी कीचड़ या पानी की उसकी बिल्कुल भी बूंद नहीं लगती है। इसी तरह हमें भी रहना चाहिए कि अपने ऊपर किसी भी प्रकार की कोई भी मतलब संसार में पैदा होकर भी इसी में रहते हुए संसार से निरपेक्ष रहकर और उसी भक्ति में हमें लीन रहना चाहिए, ठीक है, भगवान के भक्त में हमें लीन रहना चाहिए। नेक्स्ट आपका थर्ड है, थर्ड पद समझ लेते हैं। इसमें आप देखिए, पहले तो हम इसका मतलब समझेंगे, पहले हम इसको पढ़ते हैं। इसमें क्या बताया गया है, प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, जाकी अंग अंग बास समानी। प्रभु जी तुम घन बन हम मोरा, जैसे चितवत चंद चकोरा। प्रभु जी तुम दीपक हम बाती, जाकी ज्योति बरे बरे दिन राती। प्रभु जी तुम मोती हम धागा, जैसे सोनही मिलत सुहागा। प्रभु जी तुम स्वामी हम दासा, ऐसी भक्ति करे रैदासा। अब इस पूरे इसमें देखिए क्या समझा गया, समझाया गया है। प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, यानी प्रभु जी कौन, भगवान। भगवान तुम चंदन हो और हम पानी हैं। जाकी अंग अंग बास समानी, यानी कहते हैं कि चंदन की सुगंध जो होती है भक्त के शरीर के अंग अंग यानी प्रत्यंग में कैसे व्याप्त होती है। सोचिए, मतलब आप कल्पना कीजिए कि पानी मिलाकर चंदन के घिसे जाने की जो खुशबू होती है वो फिर भी नहीं जाती है ना। तो इसी को कहते हैं कि भगवान की जो भक्ति होती है उसकी भगत में, उसके अंग अंग में वो बसी होती है। प्रभु जी तुम घन बन हम मोरा, यानी कहते हैं कि प्रभु जी जैसे आप जो हैं, इसमें कहा जा रहा है कि प्रभु जी तुम घन बन हम मोरा, जैसे चितवत चंद चकोरा। अर्थ इसमें यही बताया गया है कि जैसे आप जो हैं हमारे घन बन हैं और हम मोरा जैसे चितवत चंद चकोरा, यानी आप हमारे लिए चांद चकोर जैसे हैं, ठीक है। उसके आगे बोला गया है प्रभु जी तुम दीपक हम बाती, यानी तुम दीपक हो हम बाती हैं, जाकी ज्योति बरे दिन राती, और जिसकी जो ज्योति है, जिसकी जो प्रकाश है वो दिन रात बढ़, बढ़ता रहेगा या फिर हम उसको जलाते रहेंगे। प्रभु जी तुम मोती हम धागा, तुम मोती हो हम धागा हैं, जैसे सोने ही मिलत सुहागा, जैसे कि सोने में सुहागा मिल जाता है। तुम प्रभु जी तुम स्वामी हम दासा, ऐसी भक्ति करे रैदासा, यानी तुम तो स्वामी बन जाओ और हम दास बन जाए तुम्हारे, और ऐसी भक्ति जो है रैदास करना चाहता है। तो इसमें आपको यही बताया गया है कि प्रभु जी यानी भगवान को अलग-अलग नामों से अलग-अलग चीज़ों से संबोधन करते हुए कहा गया है कि आप श्रेष्ठ हो, हर हम आपके भगत हैं, भक्त हैं, आप हमें अपने चरणों में ले लीजिए। तो ये आपके तीन जो थे पद थे। इसके बाद आपके दोहे आ जाते हैं, तीन ही, ठीक है। तो सबसे पहला दोहा हम पढ़ते हैं, हरि सा हीरा छाड़ी करी करे आन की आस, ते नर जमपुरी जाई सी सती भासे रैदास। अब इसमें क्या बताया गया है, इसमें बोला गया है कि कवि रैदास जी हैं वो ईश्वर की भक्ति की महिमा का गुणगान यहाँ पर कर रहे हैं। कहते हैं कि ईश्वर भक्ति जैसा हीरा बड़े यत्नों से मिलता है। हरि सा हीरा छाड़ी करी करे आन की आस, यानी जो हरि जैसा हीरा होता है, हरि कौन, भगवान को कहा गया है कि उनका जैसा हीरा जो होता है वो बहुत जनों की, बहुत लोगों की आन की आस होती है, ठीक है, लोगों की आस होती है। लेकिन ये किसे मिलता है, जो इनकी भक्ति सच्चे मन से करता है। जो माया मोह की और चित्त लगाने वाला व्यक्ति जो होता है उसे ये हीरा नहीं मिल पाता, जो मोह माया में फंसा रहता है, ठीक है। तो इसे ये हीरा जब ही मिल सकता है जब वो मोह माया से बाहर निकले और अपनी जो भक्ति है उसे संपूर्ण रूप से अच्छे से करता रहे। अगर हम मोह माया में फंसे रहते हैं और हमारी मृत्यु हो जाती है तो उसके बाद क्या होता है, उसके बाद हमारे दोबारा जन्म होता रहेगा, है ना। लेकिन अगर हम मोह माया छोड़कर भगवान की भक्ति में लग जाएं तो मृत्यु के पश्चात हमें भगवान की शरण में जो है अपना एक स्थान मिल जाएगा और हम बार-बार जन्म लेने की इस सांसारिक जो है दुविधा से छूट जाएंगे, ठीक है। अर्थात इसका मतलब यही है कि भगवान की भक्ति में यहाँ पर संबोधन किया जा रहा है कि भगवान की भक्ति में कैसे रहा जाए। उसके बाद आपका सेकंड दोहा है, इसको पढ़ लेते हैं। रैदास कहे जाके हृदय रहे रैनी दिन राम, रैनी यानी रात को, ठीक है, और दिन यानी दिन, ठीक है, दिन यानी आपको पता ही है दिन। तो रैदास कहते हैं कि जिसके हृदय में, जिसके दिन, जिसके दिल में रैनी में भी और दिन में भी, यानी रात में भी और दिन में भी राम रहते हैं, वो तो सो भगता भगवान समी, समी यानी समान, ठीक है। तो वो भक्त तो बिल्कुल भगवान के समान होता है, जिसको ना तो क्रोध आएगा ना ही काम आएगा। इसमें यही बताया गया है। नेक्स्ट आपका तीसरा दोहा है, तीसरा दोहा हम समझ लेते हैं। इसका अर्थ है, सबसे पहले इसको पढ़ते हैं। जा देशे घिन उपजे नरक कुंड है वास, प्रेम भक्ति ते उधरे प्रगट जन रैदास।
अब इसमें बताते हैं कि रैदास जी समाज में जो प्रचलित जाति प्रथा है, जाति प्रथा के कारण कुछ वर्ण कुछ वर्ण यानी कुछ ऐसी जातियाँ हैं जो कि हीन ग्रंथि को उखाड़ फेंकने के लिए भक्ति का सहारा उन्होंने लिया। समाज के आडंबरवादियों को उन्होंने समझाने की ये कोशिश की है कि मात्र किसी जाति विशेष में जन्म लेने से कोई ऊंचा नीचा नहीं होता। यानी आप अगर बड़ी जाति में जन्म ले रहे हैं, आप ऊंचे नहीं हैं, या फिर कोई छोटी जाति में ले, जन्म ले रहा है, वो छोटा नहीं कहलाया जाएगा, ठीक है? तो बड़ा छोटा कुछ नहीं होता है, सिर्फ एक भगवान की भक्ति होती है। जो ज़्यादा भक्ति करेगा वही बड़ा है और जो सच्चे मन से भक्ति कर रहा है वो बड़ा है। जा देसे घिन उपजे नरक कुंड है वास, प्रेम भक्ति ते उधरे प्रगट जन रैदास। यानी कहते हैं कि नीची जो जाति होती है जिसे देखकर उच्च वर्ग के लोग घृणा से मुख मोड़ लेते हैं, तो उन लोगों को नरक कुंड में वास मिलता है। जो लोग दूसरों को देखकर घृणा करते हैं या फिर दूसरों को देखकर मुंह अपना जो है वे फेर लेते हैं, उनको नरक कुंड में वास मिलता है। और जो प्रेम भक्ति, जो प्रेम से प्रभु का भक्त बन जाता है, उसे कहते हैं कि वो जो है भगवान के चरणों में अपना स्थान प्राप्त कर लेता है। अब इसके लिए उदाहरण देते हुए भी उन्होंने कहा है कि रैदास स्वयं भक्ति कर इससे उबर चुके हैं, अर्थात रैदास जिनको जिन यानी आपको अगर ना पता हो तो रैदास जी जो थे वो निम्न जाति के थे, यानी छोटी जाति के थे और इन्होंने छोटी जाति में जन्म लिया था, लेकिन फिर भी ये भगवान की भक्ति करते हुए जो है इतने उच्च बन गए, इतने अच्छे बन गए, जिसकी वजह से आज पूरी दुनिया इन्हें जानती है। ठीक है, प्रेम भक्ति थे उधरे प्रगट जन रैदास, यानी रैदास भी एक खुद एक ऐसा उदाहरण है जो कि प्रेम भक्ति से उभर कर आप सभी के सामने आया है। तो ये पूरा आपका चैप्टर है जिसमें कि तीन पद थे और तीन दोहे थे। आई होप यहाँ से आपके दोहे और पद क्लियर हो गए हों, मैंने अच्छे से समझाया हो। और अगर फीडबैक देना चाहते हैं तो जल्दी से मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी, और साथ साथ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। साथ ही साथ अगर चैनल पर नए हैं और अभी तो सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दो, क्योंकि इट्स मिलती रहेंगी टाइम टू टाइम। और साथ ही साथ आपका जितना भी एग्ज़ाम्स की तैयारी है और साथ ही साथ आपकी जितनी भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स होते हैं वो भी हम आपको अपडेट करवाते रहते हैं टाइम टू टाइम। इसके नीचे आप देख लीजिए, ये पूरा इसकी व्याख्या है, आप चाहें तो इसे भी पढ़ सकते हैं अगर आप चाहें तो। चलिए तो जल्दी से लाइक कर दीजिए वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब।